दिल्ली एनसीआर में rapidx corridor, Delhi Meerut RRTS corridor के विस्तार को लेकर कवायद शुरू हो गई है। योगी सरकार दिल्ली मेरठ गाजियाबाद में train सेवा शुरू करने के बाद इसे ग्रेटर नोएडा के दुहाई से जेवर एयरपोर्ट तक जोड़ने की योजना बना रही है। माना जा रहा है कि अगले सप्ताह इसका ऐलान पीएम मोदी के द्वारा किया जा सकता है। अगले सप्ताह पीएम मोदी देश की पहली rapidx train का उद्घाटन करने गाजियाबाद आ रहे हैं। योगी सरकार वेस्ट यूपी के तीन जिलों शामली, बुलंदशहर और हापुड़ को भी इस योजना में जोड़ने जा रही है। यूपी सरकार की माने तो यह प्रोजेक्ट पहले चरण में शुरू होंगे। वहीं जेवर में बन रहे नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को गाजियाबाद और पूर्वी दिल्ली को जोड़ने के लिए यातायात के साधन को और सुगम और बेहतर बनाने की भी कवायद शुरू हो गई है। इसके तहत जेवर हवाई अड्डा को rapidx से जोड़ने के साथ साथ नोएडा मेट्रो से भी जोड़ने की बात चल रही है। जेवर में एयरपोर्ट और कार्गो का निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है। rapidx का पहला चरण साहिबाबाद से दुहाई तक अगले सप्ताह शुरू होने जा रहा है। पहले चरण में ही नोएडा, ग्रेटर नोएडा, सोनीपत और दिल्ली में कई जगह rapidx train चलाने की योजना है। दिल्ली एनसीआर में आबादी लगातार बढ़ रही है। एनसीआर की प्लानिंग बोर्ड लोगों का सफर आसान बनाने के लिए कई योजनाओं पर काम कर रहा है। इसी के तहत अब rapidx train के दूसरे चरण में हरियाणा के गुरुग्राम, रेवाड़ी, दिल्ली कैंट, बल्लभगढ़, पलवल को जोड़ने का फैसला किया गया है। केंद्र सरकार पहले ही इसकी मंजूरी दे चुका है। इसी के तहत दूसरे चरण में गाजियाबाद मेरठ, गाजियाबाद हापुड़, गाजियाबाद खुर्जा, शाहदरा शामली, सोनीपत पानीपत, गुरुग्राम रेवाड़ी, बरार्स काव्यर दिल्ली कैंट और बल्लभगढ़ पलवल शहर शामिल किए गए हैं। पहले चरण में इन शहरों में चलेगी rapidx train. Rapidx train को लेकर फिलहाल गाजियाबाद मेरठ कॉरिडोर पर काम चल रहा है। इस कॉरिडोर के पहले खंड का उद्घाटन पीएम मोदी अगले सप्ताह करने जा रहे हैं। इसी दिन rapidx train को लेकर और भी कई घोषणाएं हो सकती हैं। दूसरे चरण के लिए सोनीपत पानीपत रूट पर काम शुरू होना है, लेकिन अभी काम शुरू नहीं हुआ है। कुल मिलाकर केंद्र सरकार, यूपी सरकार, हरियाणा सरकार और दिल्ली सरकार ने पहले फेज के लिए दिल्ली एनसीआर के कई एरिया को शामिल किया है। इसमें शाहदरा, गाजियाबाद, साहिबाबाद, दिल्ली के मिंटो ब्रिज, दयाबस्ती, नया आजादपुर, पटेल नगर, नरेला, नांगलोई, बहादुरगढ़, न्यू तिलक ब्रिज, नोएडा और ग्रेटर नोएडा में rapidx चलाने की योजना है। ग्रेटर नोएडा को नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट और कार्गो से भी जोड़ा जाएगा। स्टोरी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करना न भूले। जय माता दी।